हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel ADI NOTES। तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे रेजोनेटिंग इफेक्ट का एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट एप्लीकेशन में लिया है resonance alter the bond length, ठीक है। रेजोनेंस की वजह से बॉन्ड लेंथ में जो चेंजिंग आती है उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दो हमने एग्जाम्पल ले रखा है। पहला है आपका C H three C H two C L C H two double bond C H C L और बेंजीन रिंग से क्लोरीन जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे क्लोरीन और कार्बन के बीच का जो <clears throat> बॉन्ड है उसको हमने एक्स एंगस्ट्राम माना है, इसको वाई एंगस्ट्राम, इसको जेड एंगस्ट्राम। अब इसमें देखना है कि कौन सा एक्स और वाई तीनों में किसका बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगा, ठीक। तो चलिए ये देखते हैं। तो देखिए पहले कंपाउंड जो है C H three C H two C L, तो ये नॉर्मल आपका सिंगल बॉन्ड है, इसमें कोई रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। तो यहाँ पे जो भी बॉन्ड है वो क्या होगा, कंप्लीटली ओरिजिनल होगा, ठीक है। ये सिंगल है तो सिंगल रहेगा, डबल है तो डबल रहेगा। तो ये क्या है, सिंगल है। अब इसमें आते हैं, देखिए C H two double bond C H, chlorine के पास जो लोन पेयर है ये इसके कंजुगेशन में है, ठीक है, ये इसके कंजुगेशन में है। तो देखिए अब ये कंजुगेशन में है तो ये लोन पेयर यहाँ पे जाएगा और ये यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें, इसमें भी देखिए आपका लोन पेयर क्या है, कंजुगेशन में है, ये यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे जाएगा, ठीक। तो अब देखिए पहले में तो क्या है, कंजुगेशन है नहीं, इन दोनों में कंजुगेशन है, ठीक। तो अब देखिए ये प्योर सिंगल बॉन्ड है। अब ये जो है ये प्योर सिंगल नहीं है, ये भी पार्शियल डबल है, ठीक है। अब ये सिंगल बॉन्ड नहीं है, अब ये कंजुगेशन की वजह से इसमें क्या आ गया है, पार्शियल डबल, ठीक है। और इसमें भी अब ये पार्शियल डबल हो गया है। तो अब ये देखना है, अब ये प्योर सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगी, ठीक है, तो यक्स की सबसे ज्यादा होगी। फिर अब देखते हैं वाई की होगी कि जेड की होगी। तो अब देखिए सिंगल में अगर हम कंजुगेशन की बात करें तो सिंगल में डबल बॉन्ड कैरेक्टर आता है और डबल बॉन्ड में सिंगल कैरेक्टर आता है, ठीक है, सिंगल बॉन्ड का कैरेक्टर। तो अब देखिए इस सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर आएगा और इस सिंगल बॉन्ड में भी डबल बॉन्ड का कैरेक्टर आएगा। लेकिन अब देखिए इसमें एक ही कंजुगेशन है और इसमें कई कंजुगेशन है, ठीक है, क्योंकि इसमें तीन पाई बॉन्ड है, इसमें सिर्फ एक पाई बॉन्ड है, तो इसमें कंजुगेशन कम होगा और इसमें कंजुगेशन ज्यादा होगा। जब इसमें कंजुगेशन ज्यादा होगा तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर ज्यादा आएगा, ठीक है, इसमें सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर ज्यादा आएगा, जबकि इसमें सिंगल बॉन्ड, इसके सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर कम आएगा, और जब डबल बॉन्ड का बॉन्ड कैरेक्टर कम तो इसका बॉन्ड लेंथ इसके कंपेरिजन में ज्यादा होगा, ठीक है। तो फिर किसका हो जाएगा, वाई और फिर जेड, ठीक। तो ये आर्डर हो जाएगा, ठीक है।
bond length order, ठीक। तो आइए नीचे देखते हैं। नीचे देखिए कंपाउंड है R C double bond O O H, R C double bond O O minus, ठीक। यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड पे हमने ए दे रखा है, सिंगल बॉन्ड पे बी, यहाँ पे डबल बॉन्ड पे डी, सिंगल बॉन्ड पे ई, ठीक। चलिए इसमें समझते हैं। अब देखिए इसका ये डबल बॉन्ड, ठीक है, इसका डबल बॉन्ड क्या कंजुगेशन में? हाँ कंजुगेशन में है। जो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है वो कंजुगेशन में है, ठीक। अब इसमें कंजुगेशन में है तो देखिए इसका जब हम कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ये डबल बॉन्ड इस पे शिफ्ट करेंगे और ये आपका पाई बॉन्ड इस पे निगेटिव चार्ज के रूप में जाएगा, तो इस पे पॉजिटिव चार्ज और इस पे निगेटिव चार्ज और यहाँ पे डबल बॉन्ड। लेकिन ध्यान दीजिए कि ऑक्सीजन जो कि मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, इस पे कंजुगेशन जब बना रहे हैं, ठीक है, या इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहे हैं, तो ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन पे क्या आ रहा है, पॉजिटिव चार्ज। और जब ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा वो क्या होगा, हाईली अनस्टेबल होगा, ठीक है, हाईली अनस्टेबल होगा। तो अब ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनना ही नहीं चाहेगा, ठीक है। रेजोनेंस तो है लेकिन ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनने पे डीस्टेबलाइज हो रहा है, इसलिए ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा ही नहीं, ठीक है, बनेगा नहीं। तो जो कार्बन ऑक्सीजन से डबल बॉन्ड से जुड़ा है वो प्योर डबल बॉन्ड रहेगा और जो सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है वो प्योर सिंगल बॉन्ड रहेगा। तो यानी कि इन दोनों केस में जो प्योर डबल है वो प्योर डबल रहेगा, जो प्योर सिंगल है वो प्योर सिंगल रहेगा। तो अब अगर हम बात करें बॉन्ड लेंथ की, ठीक है, तो देखिए इसमें बी का सबसे ज़्यादा होगा, ए का सबसे कम होगा। चलिए इसमें देखते हैं। अब इसमें देखिए R C double bond O O, अब इसमें देखिए अगर इसमें आप कंजुगेशन करेंगे तो ये पाई बॉन्ड यहाँ होगा और ये पाई बॉन्ड निगेटिव चार्ज में जाएगा, तो देखिए ये आपका बनेगा, ये बनेगा, और ये दोनों क्या है, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है, क्या है, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक। और ये हाईली स्टेबल होते हैं तो ये बनेगा, तो यानी कि अब यहाँ पे न तो प्योर डबल होगा और ना ही प्योर सिंगल होगा। डबल में सिंगल बॉन्ड का कैरेक्टर आएगा और सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर आएगा। तो यानी कि या, और चूंकि ये इक्विवेलेंट है तो अब इसमें ना तो डबल बॉन्ड ज्यादा होगा ना सिंगल बॉन्ड होगा, दोनों का वैल्यू जो होगा वो इक्वल होगा। तो यानी कि यहाँ पे अगर बात करें तो डी और ई का बॉन्ड लेंथ इक्वल होगा, ठीक है। अब इसमें एक प्योर डबल है, प्योर सिंगल है और इसमें दोनों पार्शियल डबल हैं, ठीक है। तो अब अगर आर्डर की बात करें तो देखिए बी आपका सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है, प्योर ये डबल है तो ये सबसे कम होगा। डी और ई इक्विवेलेंट हैं तो ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है, ये दोनों इक्वल होंगे और इन दोनों के बीच में होंगे तो ये आपका ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है, बॉन्ड लेंथ ऑर्डर, ठीक। ये प्योरली डबल और ये प्योरली सिंगल, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, ये पार्शियल डबल, पार्शियल डबल, ठीक है, लेकिन किस तरह का, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट, ठीक है। तो इस तरह से आप बॉन्ड लेंथ देख सकते हैं। आइए कुछ और एग्जांपल लेके आपको करते हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, पहला ओ एच है <clears throat> साइक्लोहेक्सेन, और फिर इसमें रिंग जुड़ा हुआ है, इसमें दो अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, फिर ये इसमें तीन अल्टरनेट बॉन्ड, ठीक है, यानी कि बेंजीन रिंग, इसमें बेंजीन रिंग के साथ साथ एक सी एच ओ ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसमें ओ एच बॉन्ड से जो कार्बन से जुड़ा हुआ है, ए बी ई और डी आपका दे रखा है। तो इसमें पूछ रहा है कि सबसे ज़्यादा बॉन्ड लेंथ किसका होगा, ठीक। तो चलिए आइए देखते हैं। तो पहला देखिए ओ एच जो है वो प्योर सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, क्योंकि इस रिंग में कोई भी आपका पाई बॉन्ड नहीं है जो इसके कंजुगेशन में हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो ए है वो प्योर सिंगल बॉन्ड है। अब इधर देखिए बी और ई और डी, तो यहाँ पे देखिए रिंग में आपका पाई बॉन्ड है और ये पाई बॉन्ड ओ एच के क्या है, कंजुगेशन में है, ठीक है, कंजुगेशन में है, तो ये क्या होगा, रेजोनेंस शो करेगा। तो अब ये प्योर सिंगल बॉन्ड नहीं रह जाएँगे, ठीक है, ये प्योर सिंगल बॉन्ड नहीं रह जाएँगे। तो चलिए इनमें देखते हैं, ठीक। तो अब देखिए, अब ये जब आपका रेजोनेंस में आएगा तो ये यहाँ आएगा, ठीक है, और ये आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक। फिर यहाँ ये इसमें यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे आएगा, इस तरह से ये आपका रेजोनेंस शो करेगा, ठीक है, इस तरह से ये रेजोनेंस शो करेगा। तो अब देखिए इसमें एक दो, ठीक है, दो पाई है, ठीक, इसमें एक दो तीन पाई है, इसमें एक दो तीन और एक बाहर जो ग्रुप लगा हुआ है उसमें पाई बॉन्ड है और वो भी कंजुगेशन में है, ठीक है। तो यानी कि अगर हम इधर से इधर चलें तो कंजुगेशन बढ़ता जा रहा है, ठीक है, कंजुगेशन बढ़ता जा रहा है। जब कंजुगेशन बढ़ता जा रहा है तो सिंगल में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर बढ़ता जाएगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, थोड़ा होगा, इसमें और ज्यादा होगा और इसमें और ज्यादा होगा, ठीक है। तो यानी कि हम इधर से इधर जा रहे हैं तो सिंगल में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर बढ़ेगा और जब डबल बॉन्ड का कैरेक्टर बढ़ेगा तो उसका बॉन्ड लेंथ घटता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो ए है प्योर सिंगल है वो सबसे ज्यादा होगा, फिर आपका बी है, फिर ई है और फिर आपका डी है, ठीक। क्योंकि इधर बढ़ने पे आपका क्या हो रहा है, रेजोनेंस यानी कि कंजुगेशन बढ़ता जा रहा है, कंजुगेशन बढ़ता जा रहा है तो सिंगल में डबल बॉन्ड का कैरेक्टर बढ़ता जाएगा और जैसे जितना ज्यादा डबल बॉन्ड का कैरेक्टर होगा उतना ही बॉन्ड लेंथ उसका कम होगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, बॉन्ड लेंथ ऑर्डर, ठीक। अब देखिए अगर, अगर मान लीजिए हम इसी कंपाउंड को लें और यहाँ पे ये ग्रुप जोड़ दें, ठीक है। तो अब बताइए, अब बताइए क्या होगा, इसमें जो आपका होगा, मान लीजिए इसको एफ मान लीजिए, ठीक है, तो इसका बॉन्ड लेंथ क्या होगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा ये आपका जो है मेटा पोजीशन पे है, ठीक है, ये ग्रुप क्या है, मेटा पोजीशन पे है। तो मेटा पोजीशन पे लगे हुए ग्रुप क्या होते हैं, रेजोनेटिंग इफेक्ट शो नहीं करते हैं। तो इसमें लगा हुआ जो आपका ग्रुप है जिसके पास पाई बॉन्ड है, ये इसके कंजुगेशन में नहीं होगा। कंजुगेशन में केवल ये रिंग के पाई बॉन्ड इस लोन पेयर के कंजुगेशन में होंगे, ठीक है। तो ये नहीं होगा, ठीक है, ये वाला नहीं होगा। तो अब ऐसे में क्या होगा, इसका जो एफ का बॉन्ड लेंथ होगा वो ई के बराबर होगा, क्योंकि इस रिंग के अंदर जो पाई बॉन्ड है केवल कंजुगेशन में भाग ले रहे हैं और इसमें भी जो है वो केवल रिंग के पाई बॉन्ड ही कंजुगेशन में भाग ले रहे हैं, ये बाहर का भाग नहीं ले रहा है। इसलिए इसका जो एफ का बॉन्ड लेंथ होगा वो किसके बराबर होगा, ई के ही बराबर होगा, ठीक है। तो ई ये अब क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। रीजन क्या है, क्योंकि मेटा पोजीशन आपका रेजोने-, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में भाग नहीं लेता या रेजोनेंस इफेक्ट शो नहीं करता। ठीक, चलिए नीचे है। अब यहाँ पे देखिए रिंग से डबल बॉन्ड ओ, रिंग से डबल बॉन्ड ओ, रिंग से डबल बॉन्ड ओ। अब इसमें कह रहा है कि बॉन्ड लेंथ बताइए, ए बी सी का ऑर्डर, किसका बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगा। तो अब देखिए पहले में क्या कंजुगेशन है, कोई इसके अलावा अल्टरनेट पाई बॉन्ड है नहीं, तो कंजुगेशन में है नहीं, ये प्योर डबल बॉन्ड है। यहाँ पे आते हैं, इसमें देखिए इस पाई बॉन्ड के कंजुगेशन में एक पाई बॉन्ड है, तो एक कंजुगेशन होगा। इसमें देखते हैं एक दो तीन पाई है, तो तीन कंजुगेशन होगा। तो अब देखिए डबल में सिंगल बॉन्ड का कैरेक्टर बढ़ेगा, ठीक है, यानी कि इस डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड ज्यादा होगा और इसमें इसके कंपेरिजन में थोड़ा और कम होगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे सिंगल बॉन्ड इसके कंपेरिजन में ज्यादा होगा, और ये तो प्योर डबल है, तो ये प्योर डबल है तो ये तो ऑर्डर में सबसे ज्यादा पीछे जाएगा। अब सबसे ज्यादा कौन आएगा, सी आएगा। इसमें डबल में सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा और सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ ज्यादा, तो सी सबसे ज्यादा, फिर आपका बी। तो इस तरह से आप बॉन्ड लेंथ देख सकते हैं, ठीक है, बॉन्ड लेंथ ऑर्डर, ठीक। तो इस तरह से आप बॉन्ड ऑर्डर, अ, बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर चेक कर सकते हैं, ठीक। तो देखिए सेकंड एप्लीकेशन है, explain acidic strength order R S O three H greater than, फिर R C double O H, फिर आपका फेनिल, फिर आपका नॉर्मल एल्कोहल यानी कि एलिफैटिक, ठीक है। तो ये एरोमेटिक एल्कोहल और ये एलिफैटिक, तो ये इसका जो ऑर्डर है इसको एक्सप्लेन करिए कि क्या ये ऑर्डर जो है ये सही है और सही है तो कैसे, ठीक है। चलिए तो हम पहला लिखते हैं, पहला कंपाउंड आपका क्या है, आर, ठीक है, ये है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, H plus को रिमूव करते हैं, H plus को रिमूव करते हैं। तो देखिए आपका जो स्ट्रक्चर बनेगा वो ये बनेगा, ये, ठीक है। तो अब देखिए अब इसका हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं तो देखिए ये यहाँ होगा, ये यहाँ पे जाएगा, तो आपका अगला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये बनेगा, ठीक है। फिर अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे आएगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ पे जाएगा और फिर आपका अगला स्ट्रक्चर, हम्म, ठीक है, ये बनेगा। तो अब देखिए क्या तीनों स्ट्रक्चर आपके एक जैसे नहीं बन रहे हैं, ठीक है। तीनों में देखिए ऑक्सीजन पे निगेटिव, दो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से, एक ऑक्सीजन पे निगेटिव चार्ज, ठीक है। तीनों में देखिए क्या एक समान है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, वो भी कितने, तीन। तो यहाँ पे जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहा है वो इक्विवेलेंट, और इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो बनता है वो हाईली स्टेबल होता है। क्या होता है वो, हाईली स्टेबल होता है। तो यहाँ पे stabilise, stabilised by three equivalent, equivalent resonance, ठीक है। तो आपको ये कितने से, थ्री इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से ये स्टेबलाइज हो रहा है आर एस ओ थ्री, ठीक है। चलिए दूसरा, दूसरा देखते हैं क्या है, R C double bond O H, ठीक। तो यहाँ से क्या करते हैं, एच को निकालते हैं, एच को निकालेंगे तो ये बनेगा आपका, ये बनेगा, ठीक। तो चलिए इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएँ। तो देखिए ये पाई बॉन्ड में कन्वर्ट होगा और ये पाई बॉन्ड निगेटिव चार्ज में, तो ये बनेगा आपका ये। तो देखिए ये क्या बना हुआ स्ट्रक्चर ओरिजिनल के ही जैसा है लगभग, ठीक है। जो बना हुआ नया स्ट्रक्चर है, जैसा पहला स्ट्रक्चर है सेम वैसे ही है, ठीक। तो एकदम बिल्कुल ये है इक्विवेलेंट है, तो ये भी क्या है आपका इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन इसमें कितना है, एक दो, तो ये स्टेबलाइज हो रहा है टू इक्विवेलेंट रेजोनेंस, ठीक है, टू इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या रेजोनेंस, ठीक है। ये तीन है, ये दो है, तो इसकी स्टेबिलिटी इससे ज्यादा होगी, ठीक। अब बात करते हैं तीसरा आपका O H, ठीक। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, H plus को रिमूव करते हैं, तो ये बन जाएगा आपका O minus, ठीक। तो देखिए अब अगर हम इसका कंजुगेशन करें तो देखिए ये पाई बॉन्ड यहाँ पे और ये निगेटिव चार्ज यहाँ पे होगा, ठीक। तो ये स्ट्रक्चर बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या होगा, कंजुगेशन होता जाएगा, ठीक है। तो ये बस बनता जाएगा आगे, ठीक। लेकिन ये देखिए ये सिंपल जो बन रहा है आपका सिंपल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है। कैसा है, सिंपल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो stabilise by normal resonating structure, ठीक है। ये स्टेबलाइज हो रहा है नॉर्मल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक। तो इक्विवेलेंट जो होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो ये दोनों इससे तो ज़्यादा स्टेबल होंगे, ठीक। और इसमें भी ये तीन है, ये दो है, तो ये सबसे ज़्यादा होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा। अब बात करते हैं आपका ये R O H, ठीक है, R O H यानी कि एलिफैटिक एल्कोहल, ठीक। तो इसमें देखिए इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है, इसको लिख लीजिएगा। चलिए, तो चौथा जो आपका है R O H, तो देखिए यहाँ से एच जब निकलेगा सिंपल, तो ये आपका बनेगा आर ओ माइनस, और ये सिंपल क्या है, सिंपल है, ठीक है। तो ये सिंपल एल्कोक्साइड आयन है, सिंपल एल्कोक्साइड आयन, इसमें रेजोनेंस नहीं है, तो not resonance या नो रेजोनेंस, जब इसमें रेजोनेंस नहीं है तो ये नॉर्मली इन लोगों से इसका स्टेबिलिटी कम होगा, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि SO3H सबसे ज़्यादा क्यों है, क्योंकि इसमें three equivalent sorry three equivalent resonating structure है, इसमें टू, और ये नॉर्मल स्टेबलाइज है और इसमें आपका रेजोनेटिंग है ही नहीं, ठीक। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही।